Hello guys, welcome to my new video आज की वीडियो बहुत ही जादा तभाई मचाने माली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लिए हूँ GTA San Andreas के लिए Remastered Version और इस Mode Pack को में Basically Remastered Version क्यों कह रहा हूँ वो आपको अभी आगे पता लगने वाला है Basically मैं आपको यह बता दू कि इस Mode Pack के जरी आप अपने GTA San Andreas के अंदर हर एक एक चीज को बदल दोगे हर एक एक चीज को बहुत जादा Detailing कर दोगे यहाँ पर आप जिसे की देख सकते जो रोड है बिल्कुल चेंज हो चुकी है रोड टेक्शर बिल्कुल चेंज हो चुका है रोड के लाइन पूरी चेंज हो चुकी है Also यहाँ पर जो basically trees है जो skybox है सबका सब जो है totally change हो रखे जो काड़ी है वो भी यहाँ पर चेंज हो रखे आपको जो basically cards है इस mode pack के अंदर सब भी change मिलेगी basically यह mode pack बिल्कुल all-in-one mode pack होने वाला है क्योंकि इस mode pack के अंदर आपको A to Z सब भी चीज़े आपको मिलने वाली है यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको skybox है वो आपको देखने मिल रहे वाला जिसलिए कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो इसलिए मैं इसको रिमास्टी वर्जन केह रहा हूं और आप लोगों को इस mode को डाउने के बाद बहुत ही जादा मजा आने वाला क्योंकि बहुत ही जादा इस mode को डाउने के लिए तो सबसे पहले तो आप डाउने के बाद में आपको वापेस इस वीडियो के अंदर आना है क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको इस इंस्ट्रोलेशन बताने वाला हूं उसको अगर आप देखोगे तो आपका आपको अच्छे चलेगा वर्न आपका गेम क्रेश हो जाएगा उल्टा फिर लाइक आपका कुछ प्रॉब्लम हो सकता है या फिर आपका मोट पेक नहीं चलेगा ठीक है अगर आपको नहीं पता कि इस मोट पेको कैसे इस इंस्ट्रोल करना है अपने गीम के अंदर ठीक है इस वीडियो को पूरा देखते रहें क्योंकि चो इस्ट्लेशन पार्ट है तो रड़ा इंपोर्टेंट रहेंगा और ज्यादा कुछ नहीं होगा बहुत जाए लाइक बहुत ही इस्ट्रोलेशन होगा तो इसलिए वीडियो को पूरा एक बार देख लेना ताहिकि बात में अब को किशुन आए और बात में मुझे कमेंड में कि यह ना क्यों की लिएक वोट नहीं कि तो बैसिकली बें टाइम वेज निहीं करता हूं सबसे पहले इंट्रोलेशन की और चलते और फिर बाके की बाते करते है ठीक है तो फॉस्ट फॉल लेट्स को टू टू इंस्टोलेशन तो यहाप आपको फाइल मिल जाएगी रिमास्टर करके ठीक है यह फाइल को आपको डाउनलोड करें डिस्क्रिप्चर में लिंक मिल जाएगा 826 MB का साइज होगा इस फाइल को आपको यहाप सिंपली जो है एक्स्ट् करने के बाद में बता दू कि थोड़ा लग बड़ी फाइल तो टाइम लगाएगा तो यहां पर देख लेना वाकी मेरा तो यहां पर हो चुका एक्स्ट्रक्ट फोल्डर मिल गया आपको इस फोल्डर का आपको कुछ नहीं करना इस फोल्डर को आपको जो है यह से कौपी कर देख कर चाह कर आप कर लो टाकी आपका स्ट्रोड बज जाएगा तोड़ा कट करने के बाद में तोड़ा बैक आने के बाद में आपको जाना है Android के अंदर आइडरोट के अंदर जाने के बाद पेस्ट कर देना ठीक है मैंना दूरीड है प्र पेस्ट किया वास्लेच भी तो पहले ही बता दू आपको जो है पुरानी फाइल आपने रखी भी होगी उसको आपको रिमूव कर देना है और फिर यह नई फाइल आपने डाउनट करी है उसको आपको पीस्ट करना ठीक है सिंपल रहेगा और कुछ नहीं करना रहेगा और उसके बाद में जो आपका मोट पैक है वो अच्छे से रन हो जाएगा आप अपना गीम चला के देखो कि तो गेम आपका अच्छे से चलेगा और सबी डिवाइस के लिए अच्छे से सपोर्डेड है कोई भी इशू आपको य सब्सक्राइब करना मत बुलना क्योंकि सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन ओन करकी जाना क्योंकि उस सही आपको आने वाले मोट की नोटिफिकेशन मिलेगी क्योंकि आ गई बहुत सारे अच्छे मोट आने वाले तो उनकी नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहेगी तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना और I think आपको यह वीडियो अच्छे लगी होगी तो basically guys आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में thank you so much for watching this video and bye bye झाल